तो दोस्तो यहां पर आपको VSP or VSN voltage चेक करना है, प्लस 5 अब इन्दू Capacitor पर कौन से, एक हो गया आपका यह Capacitor एक हो गया, यहां पर आपको चेक करना है, प्लस 5 और यहां पर चेक करना है, यह वाला क्या भी यह नहीं, यहां पर माइनस 5, यहां पर यह जो छोटे कॉल है, Cat1, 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 Cat2, यह आपको से beam आने चाहिए, और आपको यहां पर reading आने चाहिए, अगर मैं voltage की बात करो हुए, आपको 0.04, इंडिया का नमाबर इस्टिट को आने, आपको श्रणिया एने की डिया आन है, है दोस्तों, मेरा नम है, देवतियुन अगरवाल आप जैसे कगी देख रहे हैं, आज पर दोदो aston हम चाहरे हैं आपको अहांब सेक्ष्यंग, और यह मैं पूरा कैलास के तरड़ाइपे आपको, यहाँ पर समझाना चाहता हूँ कि किस तरीके से Acer Telecom अपने student को training देता है, हलाकि यह आपको solution जो मैं आपको आज देने वाला हूँ यह है, आपके Samsung का J6 Plus जिसका मैं आपको display light IC का पूरा आपको आप जैसे ही देख रहे हूँगे कि यह IC कैसे यहाँ पर काम करती है और क्या है इस IC में सारा function एक display और light का यह वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाला है और वीडियो को बहुत लंबा यह वीडियो हो सकता है क्योंकि यह वीडियो मैं कुछ भी कमी नहीं छोड़ना चाहता तो इस वीडियो को देखेगा पर मेरे को सबसे पहले जितना हो सकता है like दे दीजेगा क्योंकि इस पर मैंने बहुत महनत कि आप लोगों के लिए यह जो mobile phone है मैं बता दू यह मुझे अपने यहां local technicians उन से मुझे मिला हुआ है और मैंने खास टॉट पर उससे बोलाता है कि मुझे Samsung पर कोई भी phone आ है तो मुझे जरूर देना मैं उस पर बना सकूँ एक light का section क्योंकि मुझे light का section Samsung पर समझाना था बहुत सारी student बूल ला थे कि sir हमको light के sections Samsung में बताईए क्योंकि Samsung में किस तरह की AC आती है उस पर क्या काम होता है क्योंकि J4, J6, J8 इन में बहुत जादा मसेले देखेंगे हैं और बहुत जादा लोग इस पर काम नहीं कर रहे है तो मैं सज बता हूँ अगर आपको इसका डाइग्राम भी ढूनने जाओके ना तो आपको बहुत जादा मेहनत करनी पर जाएगी क्योंकि डाइग्राम भी अभी बिल नहीं है जो कि आपको बहुत मुस्किल से मिलेगा बड मिल गया तो अच्छी बात है डाइग्राम रीट करना भी आना चाहिए नहीं आपको जड़ूर जोइन करना है तो आपको यहाँ पर लगा दिया है मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ अब मैं इस फॉन को आउन करूँगा तो यह बाइबरेट होता है और बिसी के लिए अगर मैं डीसी से भी दिखा हूँ तो यह आन हो रहा है देखेगा आपको साथ आवाज ना आएं फिर भी मैं कोचस करूँगा यह देखे हलका सा आपको बाइबरेट सन महसूस हुई होगी तो यह जो बाइबरेट हो रहा है मैं यह फोन हो रहा है, पर दूस्तो इसमें लाइट और दिस्पली नहीं आ रही है तो चलिए इसका लाइट और दिस्पली सेक्शन बनाएगे पर सबसे पहले कि हमें क्या-क्या चेक करना है क्या-क्या चेक नहीं करना है तो मैंने यहां पर डाइग्राम प्लस मैंने यहां पर इसका फोटू भी यहां पर आ गया है तो यह फोटू भी मैं आपको बताने वाला हूं इस फोटू के अंदर जो डाइग्राम है कि कहां मैं क् आप से screenshot ले लेना और वहाँ वोल्टेज लिख लेना आपको कभी भी मैं डावा करता हूं तो यह मैं डावा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद में आपको कभी भी सामसंग के J6, J6+, J4 इसमें कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी यह वीडियो पर पूरा देखेगा और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएगा और पस्तंद आए और सीखने का मद हो तो हमारे कोस को जॉइन किजेगा हमारे हमारे एसर टेलिकॉम को जॉइन है वो IC light plus display दोनों को ही control करता है और वो IC आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा दू यह रेखे यह वो IC है आपका और इस IC के पास आपको दो बूस्ट कोई देखने मिलेंगे डायोड देखने को मिलेगा जनली आप स बूस्ट लगा है L003 तो सबसे पहले मैं आपको बहुत में में बाते बताने दा चाहता हूं कि हमेशा सबसे पहले light section में आप क्या चेक कीजे सबसे पहले light section में आपको knowledge नहीं है तो आप direct connector पर जाके voltage चेक कर सकते हैं पर मैं हमेशा student को बोलता हूं कि सबसे पहले light section में input voltage क क्यों कि डायोड capacitor यह दो capacitor यह देखें एक डायोड यह लगा हुआ है यह आपका एक capacitor यह और यह कोईल जो लगा हुआ है सीजी कनेक्शन में और यह आपका capacitor एक दो तीन चार इस पर आपको चार voltage चेक करना है जो कि हम चेक करेंगे पहले में आपको पूरा समझा दूँ यह डो capacitor आपके बै बिपी आच मतलब यहाँ पर इसके भी हम आपको बता दू यहाँ पर यहाँ ग्रांड है यहां पर आपको आपको बने दिखने को मिलेंगे यहां दो अपर उन्को नीचे और इहर आपको वेल्टेज दे नäg गलेंग देखने को मिलेंगा तो सब से पहले कि आपको डपर आपका देखेगा से आपके लाइन आपकी यहां पर आपके लाइन अपर धैकल यहां वाली लाई देखेगा उसके बाद में यह जो लाइन आपको जाती भी दिखेगी मिलेगी आपको L6 003 में यह जो आपका कोईल है यह आपका दो कोईल लगे है जिसमें नीचे आपका light का कोईल है उपर वाला आपका है यहाँ पर Lcm का कोईल क्योंकि जो वोल्टेज यहाँ आ करने के लिए हो गया रजिस्टेंस करने के लिए हो गया जुसक Ba Ralph बोलते हैं जो डंकी से-----MA कर देता तो यहां पर हम बात करते हैं कि कोई आपका बैलेंस कर देगा तो बार कौन सा कोई आपका बूस्ट करता है तो वह बूस्ट कोईल तो बूस्ट कोईल बेसिकली यह वाला जो बूस्ट कोईल है यह जो यहां लगा हुआ है यह वाला जो बूस्ट कोईल है यह आपको प्लस 12 voltage क्योंकि यहां पर एक LED यहां पर क्योंकि हलकि इसमें IPS डिस्प्ले है इसमें 24 बोल्टेज 20-17 कितने भी आसते हैं जो आपको मिलेंगे प्लस 12 voltage करीवन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले यह दो कोईल आपको दिखा देता हूँ देखिए यहाँ पर यहाँ पर पहला एक ये कोई爆 गच्याँ दियर अबर क्पी 16 मिलेंगे यहाँ पर टूटी हूई हलाकि कौई उपा से टूटे तो उसमें कौई दिख करने है पर वो पर अंदर से नि ब्रेक होनी चाहिए और ऐसे टम्स में अगर मान ली जा हम IC पर काम करते हैं उसके बाद नहीं हुआ तो हम कोईल भी यहां पर चेंज करेंगे जरूर देखेंगे दोस्तों यह मैं पहले पूरा समझा दूसके बाद में इसे अकसे बाद में अगे की तो यहां पर हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे बाइगे हम कर Yoon कई को तो रहें तो को निकालना पड़ेगा तो आप को चेक करने साच है आप डायไोट को चेक कर लिइजेएए अगर आप आफ कंडिसेंट में चेक करेंगे तो दोनों और चार आएंगे अगर आप आउन कंडिसेंट में चेक करेंगे तो यहाँ पर प्लस बारा आना चाहिए और नहीं आ रहा है तो यही फॉल्ट है दोस्तों ठीक है तो मैं डायोट पर चेक कर लूँगा अगर डायोट जो कोईल के माद म से बूस्ट होगा यह कोईल बूस्ट नहीं करता है हलाएकि कोईल इडम से बूस्ट नहीं करेगा जब तक यह इसको इनेबल नहीं करेगा आप सर्कुट को signal तो यह हमको इसको निकाल कर इसके अंदर के जो पोईंट उस पर measurement करके हमें चेक करना पड़ेगा जो कि मैं करूंगा इस वीडियो में पूरा देखेगा इस वीडियो को और फिर से बोला है ज्यूरू कीज़े इसी को रिबॉल करेंगे तो यह काम आपका और अच्छा हो जाएगा और बहतर हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों इस आइसी में यह इसका output यहां पर आउपटम बात करेंगे यहां पर आउपटम से आउपट निकलता है और यह से दो its यहां पर आपको लेना चाहूंगा देखेगा तो यह एक कैपसितेटर है यह है C यहां तक बीप जरू देखेगा क्योंकि ज़्यादा तर फॉल्ट यह भी देखा गया है कि इन दोनों पर लाइने प्रोब्लम बहुत ज़्यादा होती है फॉल्ट बहुत जादा आता है इन दोनों पर आपने एक छोटा सा जमपल लगाना है अगर आपको यहां से यहां पर इसको निकाली देते हैं कि देखे इसको खोलते हैं उपन करते हैं तो आसकल जो भी काम आता है ना जनली वह चार हाथों से होकर ही आता है और बहुत जदा डैमेज हुजाता है मैं सज बता हूं तो चले अब यहां पड़ी बात करते हैं और या अवा करें कि आ तो कि ढूसरी मैं बोल ला दा है कि यहां पर पर लिली अ कुछ है यह अन्पुट लाइन हो रहे हैं ईस 되지 यह इसट पांच वांच क हैं या आपका काया सबिक्रार चाहला इंपूर दूसरा में आइसी है यह अवका कैबिस्टेटर तक को आपको 207022-30 compatible मिलने चाहिए 12 अब प्लस बाड़ा बोल्टेस में कितना भी हो सकता है ठीक है तो मैं डिस्पले में दिखाने वाला था देखें डिस्पले में GOT दिख रहा होगा आपके आपके बढ़ते हैं क्या क्या आपने देखा तो देखा कि भई इस ic में जो light का section में यह कोयल हो गया इनपुट यहीं बूस्ट कोयल से धिए बूस्ट कोयल जब इन सिंगल की अंदर से यह आ रहा तो उसमें से brightness control होती है इस पर दो कोईल लगे होगे है L6 006 और L6 007 जो कि आपके ये जो दो कोईल लगे हो यहां लगे हो है जिस IC के नीचे तो यह आपको जरूर देख लेना है हो सकता है इसकी वज़े से भी आपका light ना आए मैं आपको बता देता हूं यह दो कोईल क्योंकि अगर यह कोईल एक भी open हो गए ना तो हो सकता है हाफ light का इसू बन जाए हो सकता है कि light का half light का इसू बन जाए तो इसमें किसी भी प्रकाट का इसू आ सकता है आधी light हो गई या फिर पूरी light नहीं आ रही है कोई कि दोनों को लोट जाएंगे तो पूरी light ही नहीं आएंगे अब्वि जेक्राइब लिए साथ The कॉझ देता है कि यह C चालेस और Capatयाया लिए यह आपको यहाँ देखने को मिलेगा एक 1614 आपकोो देखने को मिलेगा यह उपर और यह आपको यहां देखने को मिलेगा मैं आपको यह लखाते तेता हैं यह वीऐशन का डीक प्लुटर on जेखने को मिलेगा just 5.85 आपको प्लॉस rollers weлось देखने को करता है और यहां आपको दिखने को और यह तो गया अगर मालों आप बोल तो सोर नेहां पर मुझे रीडिंग आ रही है यह कोई voltage नहीं नहीं आ रहा है तो इसका मदलановा बनाने रहा है तो सबसेनिखेंडाच्ट की जाएन और हो है है यहां पर और अब दा Чालवे और लेच़ किणीड गलता है जो कि connect करता है आपके graphis IC से और जैसी LCD लगा होगे वैसे ही enable करेगा ताकि आपके voltage बना के आपको दे प्लस 5 और माइनस 5 आपको voltage बना के देगा जब आप LCD connector लगा होगे क्योंकि LCD connection बनाता है तरह से तो यह जरूर चेक कर लेना और इसकी continuity आपको LCD connector पर आने चाहिए तो इधर जा रहा है आपके B2 और B1 पर इधर जा रहा है तो यह B-Line बहुत इंपोर्टेंट आगा दिखा जाते हो क्योंकि B2, B1 तो इसका CPU इसका हो गया enable का B3 आपका हो गया और A1 और बहुत सारी चीज़े में groundy होई है तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा बहुत आसान है फिर से में बता देता हूं दिखिए अगर लाइट क्ले चेक करना है तो यहां पर चार वोल्टेस इंपुट यह बूस्ट कोईल में भी पानी चाहिए आप यहां से ड आपको तो यह अगर डायोट सही है तो आपका वो light चलेगा अगर डायोट सही नहीं है तो भी आपका light नहीं चलेगा सो सीदी सी बात है यह light के i2c कमांड होती है प्रोटोकॉल के तहर्ट यह CPU को controlling लिए देता है इस पर 1.1.8 power से मिलते हैं 2.2k के रिजिस्टर में लगे हो आपको यहां पर आपको VSP or VSN voltage चेक करना है प्लस 5 अब इंडू कैपिस्ट्रेटर पर कौन कौन से एक हो गया आपका यह कैपिस्ट्रेटर एक हो गया यह यहां पर आपको चेक करना है यह वाला कैप यह नहीं यहां पर मानने चाहिए यह जो कोईल लगे हुए है आपर यह आपको यहां पर रेडिंग आने चाहिए अगर मैं 0.04 तक सम्धिंग आपको यह 0.08 तक उसके अंदर वोल्टेज बनने चाहिए यह कैपिस्टर आपका माइनस 58 वोल्टेज का कैपिस्टर है सिदी सी बात यह है कि लाइट का सेक्शन कुछ नहीं बहुत असान है अगर आप यहां पर यहां पर यहां पर आपको बताना चाहता हूं इस सारी चीजे तो यहां पर आप देखेंगे कि आप सबसे पहले इस को चेक कर सकते हैं और उसके बाद यह डायोट का कहरा हमारा सीन नहीं है इससे सिब लाइट का प्रोबलम है पर डिस्प्ली में ग्राफिस दिख इस मेरा के लिए नहीं क्योंकि हम दोनों ही कारा है कि क्योंकि हम यह कूइल चेक कर लेते है और दूसरा हम बात करो लेते हैं अगर अगर ग्राफिक्स आता तो अगर हम आख सेथ लाइट बेशन कर्ता है यहמים में नहीं हीरा ग 빠ल सफ़ोंग कि मेरा मिहिंस आख और यह मीरा बागी कुछ कैपसिर्टर में जुरूर चेक करता है अगर कोई शौट होते तो उसको जरूर चेंज करता। तो दोस्तों I hope कि आपको यह पसंद आए जिस तरीके से मैं आपको बता है। थोड़ा आपको एस लगया आँदिए वह आपको बहुत लमबर ना हो जाए क्योंकि बहुत बात बीड़ में बताने से मुझे पूरा एकिन है झाल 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 देखें लाइट आ चुकी है चलिए तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये सेक्शन्स की मैंने बताया पूरी तरीके से अब देखें यहां पर चालू वीडियो में भी आपको पूरा बता प्लस 5.8 जदकी लिखा हुआ वह 5.4 भी उसक्तिया में ने बता है बैट्टी के साब से फ्लच्ट करते हैं और इसे साब से मेरे यहां पर वोल्टेज बन रहे होंगे तो यह दो यह वाला जो कोईल है बहुत सारा प्यार कम से कम 500 के ओपर लाइक मुझे दे दीजे इस बार और मैं चाहता हूँ जितना हो सता है प्लीज आप सभी लोग लाइक करें और आप मुझे अच्छा लाइक करेंगे तो इस बार मैं आपको ऐसा ही कुछ अलग कंटेन आपको बना के दूंगा और मैंने इ तो दूस्तों कैसा लगा आप को यह वीडियो आप पताएका कमेंट करेंगे जरूर और इसको लाइक जरूर कीजेगा इस वीडियो में की है बहुत भी मैंनत और कोसिज यही है हमें हमेंसा बैसे बैस्त और आपका प्यार चाहिए ताकि हम जा स्दैबर से जोड़ सके हो आ सब्सक्राइब हमें लाइट मिल सकें दोस्तों ये वीडियो हमने डाला हुआ है लोगडाउन की तरू चलते हुए मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं स्टेटस की पहुत सरी लोग पूछना चाहते हैं कि सब्सक्राइब कर दिया गया जैसे कि आपको पता है नए नियम क के हिसाब से तो 12 अगस्ता तो भई अभी कोई क्लास नहीं है 12 अगस्त के बाद फिर हमारा हो सकता है कि जो हमारा जो पहला बैच हमारा मार्च का बैच लगना था 28 अगस्त को तो मैं आपको डेट भी बता देता हूं तो जो लोग वहां पर एंड्रोल करा चुके हैं और रे अगले दिन सीड मिल जाएगी यहां हमारे यहां ऐसा बिल्कुल नहीं है हमारे और रेडी प्री बुकिंग चलती है और बहुत पहले ही हमारे आगे के बैच बुक हो जाते हैं तो आप भी अभी इसी नंबर पर कॉल करे के अपनी बुकिंग करा लीजे क्योंकि हो सकता है न उसे चनल पर मैं आपको एक वीडियो देने वाला हूं UFS के वारे में UFS और इजी जेटेक में लोगों को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है लोग समझ रहे हैं कि मैं इजी जेटेक खडीद रहा हूं इमेड के साथ उसमें UFS चिप्स उसमें UFS अड़क सब्सक्राइब में आ रहा है जो कि बिल्कुल ऐसा नहीं है इस पर प्रॉपर तरीके से पूरा एस्प्रेनेशन के साथ केतने रुपे का एक मार्केट रेट के साथ आपको बहुत अच्छा दाम पर मैं आपको वीडियो बना के दूंगा वीडियो को ज़रूर वाच वेबसाइब में जा सते है www.azertelecom.info या तो आप कर सते हैं अब हमें कॉल कीजे आप और क्योंकि इससे ऊपर भी आपको किस तरीके से बताया जाएगा क्योंकि बहुत अत्तक भी एक वेबसाइब में डालना एक चीज है पॉसिबल नहीं हो बाती है दूसी बात आपको क् साइध ही दे पाए तो सबसे पहले तो आपको मिलेगा नंबर बन पर यहां पर आपको दिख रहा हो का वह है इंस्टेंट कॉलिंग सिस्टम मतलब दोस्तों क्या होता है कि मोबाइल की फील नहीं यह बिल्कुल नहीं चीज है हर दिन 10,000 टैप के नहीं मॉबाइल नहीं सट अब जैसे फोर जाम पर रड़ीमी नोट 8 की बात करें उसमें चो लाइट आई से रही मुझे नहीं लगता कि बहुत से लोगों को नौलेज हो कि पर उनका क्या जो सिभ चेल है क्या इसी सिख चले का या 12 बॉल या 9 बॉल तो उसके उपर क्या मलब 16 लेग उसके उपर क्या जादा मने लोगों को पढ़ा है और बहुत अच्छा आमारा बैक्डाउंड और बहुत अच्छा आमारा एक्सप्रियंस रहा है इस इंस्ट्यूर में इस्ट्यूरिंट के साथ पर डोस्तों मैं सच बता हूं कि नंबर में पर मिलेगा इस्टेंट कॉल इन सब्सम्स मतलब और वहां पर आप EMC लेवल तक क्या उनसके सवाल पूछ सकते हैं जो आपको बहुत हट तक सलूशन देंगे और उसके बाद तो फिर हम बैटे ही है तो दूसरे नंबर पर आपको मिलेगा यहां पर दूसरे नंबर पर आपको जो मिलेगा जूमैप के तुरू यह सबसे मेन गूंदेट है एक चुछ इंस्ता यह तो तो हो गया वर्ड लेवल पे अपडे जूसरे हो गया है जूमैप में दूस्तों हम पर्टिकरली रूसटों हम पंपिकरली खोद टीचर आ कर यहार महिने में अपने हर बैच के स्टूडें को अपडेट करया है जtech अ अब लाइट म उसको पूरा इंपूट आउपुट इन जो भी उसकी इसकी कमांड लाइन है जो भी अड़र पॉर्टोकॉल जो उनकी सप्लाईया वह सारी सप्लाईया उसमें उसमें आम सेयर करते हैं और आपका आपसे डाटा वो लेते हैं और उसे सीखते हैं सो यह तीन चीजे बहुत जादा इंपोर्टेंट में जो बड़ी लेबल पे हैं अगर आप जॉइन करते हैं तो आप यह सुच के आप यह मांन के चलिए कि हम आपको जुदी के बड़ नहीं छोड़ने बाले हैं क्योंकि हम जानते हैं आपने एक महनत से पैसा कमाया और महनत से पैसा कमा कर आपने एक इंसिटूट को जोइन किया है यहां हम आपको आपको साथ कभी नहीं छोड़ेंगे और कम्पोनेंट के बारे में क्या करना था जाए था आधाय था था यह दिखा रहे आधि दिखा रहे है आधि पेकल नहीं है कॉमन है धिर भी हमावी साथ विद्यों में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करना है तो उसके लिए एक महिना भी बहुत कर दो कि एक बार दोर से क्लाप कर दीजिए इनके लिए आइसे लगाएं अईसो 90001 & 2008 certify institute Asia Telecom advanced mobile repairing institute call for admission 9 644 139 972 download mobile free repairing android apps link in description